जय गौ माता की, जय भारत माता की। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ कि माँ भगवती कृपा से आप लोग बहुत अच्छे होंगे और माँ भगवती की कृपा आप लोगों पर सदैव बनी रहे। मैं आपका अंशुमन शर्मा आप सबका आपके अपने चैनल ज्योतिष साधना केंद्र में स्वागत करता हूँ और माँ भगवती से प्रार्थना करता हूँ कि वो आप सब पर सदैव कृपा बनाए रखे, अपने गौ माता पर अपना आशीर्वाद बनाए रखे। दोस्तों, आज का हमारा विषय रहने वाला है श्राद्ध पक्ष को लेके। अनेकों प्रकार की ऐसी जानकारियां हमें श्राद्धों के बारे में सुनने को मिलती हैं जिनको सुनकर बड़ा अजीब लगता है। तो पहली जो विषय रहेगा कि इन श्राद्धों को माड़े दिन की संज्ञा क्यों दी जाती है? अच्छे दिनों को आखिर बिना किसी ज्ञान के हम लोग गलत संज्ञा क्यों दे देते हैं? उसको कैसे बदलें, कैसे उसका फल प्राप्त होगा? दूसरा विषय रहेगा पितृदोष के लक्षण क्या होते हैं, कितने प्रकार का पितृदोष होता है। तीसरा विषय रहेगा महा उपाय क्या करें कि जिससे इन 16 दिनों के अद्भुत अवसर में आप अपनी कुंडली के 72 प्रकार के पितृदोषों का निवारण कर पाएं। विषय पर आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटा सा निवेदन, क्या आप हमारे इस वीडियो को सोशल मीडिया के किसी भी माध्यम पर, किसी भी प्लेटफॉर्म पर देख रहे हैं इस क्लिप को, तो पूरी वीडियो आपको आपके अपने चैनल ज्योतिष साधना केंद्र यूट्यूब पर प्राप्त होगी, जिसका लिंक आपको वीडियो के साथ में मिल जाएगा। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, और यदि पुराने हैं तो भाई आपका भी कर्तव्य बनता है कि आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और वीडियो की जानकारी से आपको क्या अद्भुत ज्ञान प्राप्त हुआ है कमेंट में ज़रूर बताएं। जय गौ माता की जरूर लिखें। विषय पर आगे बढ़ते हैं दोस्तों। विषय है हमारे जो इस देश में है, बिना ज्ञान के बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो चर्चाएं में बनी रहती हैं और अधूरा ज्ञान हमेशा विनाश का कारण बनता है, जो कि हम बचपन से देखते आ रहे हैं कि जो श्राद्ध पक्ष है उनको गलत प्रकार की संज्ञा दी जाती है। माड़े दिन की अवस्था हरियाणवी में तो बल्कि ये कह दिया जाता है कि माड़े दिन लगे हुए हैं, इनमें ये काम नहीं करना, वो नहीं करना, और कुछ जगह पे खराब दिनों की संज्ञा दी गई है। पर दोस्तों ऐसा कुछ नहीं है। श्राद्ध के जो ये 16 दिन है बड़े अद्भुत दिन हैं, इनको किसी शुभवादी अवसर से कम मत समझिएगा। तथ्य के साथ आपको बताते हैं कि शुभवादी अवसर दिन कैसे हैं। सोचिए आपके घर में इन 16 दिनों में जो हमारे समाज में प्रचलन है कि हमारे पूर्वज इन 16 दिनों में हमारे घर आते हैं। जो पूर्वज जिनको हम नहीं जानते हैं, हमारे दादा परदादा या उससे भी पिछली पीढ़ियों के पूर्वज है, वो घर आते हैं और उनके निमित्त हम दान करते हैं। अब दोस्तों जब आपके पूर्वज आपके घर में आएंगे और आप उनके निमित्त दान करेंगे, ब्राह्मण भोजन या गाय को भोजन या ज़रूरतमंदों को दान करेंगे, तो वो आपसे प्रसन्न होंगे या नाराज होंगे? अगर वो प्रसन्न होंगे आपसे तो आपके सिर पर हाथ रखेंगे, आपको खुश रहने का आशीर्वाद प्राप्त शुभ हो, खुश होने का आशीर्वाद आपको देंगे। तो दोस्तों इसमें माड़े दिन का क्या हुआ, अच्छा ही हुआ ना ये अनुसार। तो श्राद्ध पक्ष में जितना जाप ताप किया जाए, जितना दान किया जाए, उतना ही कम है। तो इन दिनों को गलत मत समझिएगा, अच्छे दिन लीजिएगा, गलत कामों को मत करिएगा, ब्रह्मचार्य व्रत का पालन कीजिएगा, नॉन वेज ड्रिंक वगैरह इन सब तामसिक चीज़ों का सेवन मत कर, करिएगा। जैसे कि उड़द की दाल होती है और बैंगन की सब्जी होगी, जो तामसिक प्रवृत्ति में जो चीज़ें आती हैं, लहसुन प्याज हो गया, तो इस तरह की जो खाद्य पदार्थ हैं उनका भक्षण मत करिएगा और एक सन्यासी की भांति अपना जीवन इन सोलह दिनों में निकालिएगा। फिर देखिएगा आपके जीवन से कैसे समस्याएं समाप्त हो गई हैं। तो माड़े दिन ये नहीं है, खराब दिन ये नहीं है। अगर सोच बुरी है तो वो हमारी है, हम बुरा सोचते हैं, हम बुरा समझते हैं, तो श्राद्धों में बुरा कुछ नहीं है। कहते हैं ना, बुरा जो ढूंढन में चला बुरा ना मिलिया कोई, जो मन खोजा अपना तो मुझसे बुरा ना कोई। तो इसलिए बिना ज्ञान के किसी भी चीज का निर्धारण करना, रिजल्ट निकालना ये उचित नहीं होता है। शास्त्रों में बड़ा अद्भुत वर्णन दिया गया इन श्राद्ध पक्ष के दिनों का। तो आप इन दिनों की अहमियत को समझिए और इन दिनों की अहमियत में कर्म करिए और देखिए उसका फल आपको कितने अच्छे से प्राप्त होता है। अब बात करते हैं पितृदोष कितने प्रकार के होते हैं। दो धारणाएं हैं। एक धारणा के अनुसार बड़ों से ना बने एक प्रकार का पितृदोष है, छोटों से ना बने ये दूसरे प्रकार का पितृदोष है, और इससे अलग जो कुंडली में दर्शाया गया वो बहत्तर प्रकार के पितृदोष हैं। अब बात करते हैं पितृदोष होते क्यों हैं, क्या कारण होता है। दोस्तों ये जन्म पैदाइश के अनुसार भगवान की कृपा से आपको ये सौभाग्य प्राप्त होता है कि जो आपके पूर्वज अधोगति को प्राप्त हुए, कोई जल में डूबकर मरा है, कोई एक्सीडेंट में मरा है, कोई जहर खाकर मरा है, तो अन्य प्रकार से जिनकी अन्य अन्य कारण से जिनकी डेथ हुई है, आपके माध्यम से उनको सदगति प्राप्त हो सकती है। और ईश्वर निर्धारण करता है कि वो आपसे कामना करेंगे आपकी कुंडली के माध्यम से, पितृदोष के माध्यम से, तो आप उनके निमित्त ब्राह्मण भोजन या फिर नारायण बलि या त्रिपिंडी या स्पिंडी करवाकर उनको भगवान नारायण के चरणों तक पहुंचाएंगे, सदगति उनको आप प्राप्त कराएंगे। तो इसको कहते हैं पितृदोष। लेकिन समाज बड़ा है, अनेकों प्रकार की उल्टी सीधी व्याधियां सुनने को मिलती हैं। मुख्य कारण यही होता है कि आपके घर में यदि किसी भी प्रकार का कोई पितृदोष आपको परेशान करता है तो उसके पीछे सिर्फ एक ही कारण होता है कि आपके माध्यम से उस पूर्वज की सदगति उसको मिलना, उसको अधोगति से उसको मुक्ति मिलना, ये मुख्य कारण होता है। एक तरह से बहत्तर प्रकार के अगर उनकी व्याख्या इस वीडियो के माध्यम से की जाए तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो दोस्तों ये दो प्रकार की जानकारी और इसके अलावा घर में कलेश रहना, अत्यधिक मात्रा में झगड़ा रहना, रात को नींद आना, ये भी पितृदोष का लक्षण है। विवाह में देरी होना, ये भी पितृदोष का लक्षण होता है। विवाह के बाद संतान न प्राप्त होना, ये भी पितृदोष का लक्षण है। ज़्यादा लड़कियाँ प्राप्त होना, लड़का न प्राप्त होना, ये भी पितृदोष का लक्षण है। अत्यधिक मात्रा में प्रयास करने पर भी धनोपार्जन नहीं होना, धन इकट्ठा नहीं होना, फिर भी पैसे पैसे के मोहताज होना, ये भी पितृदोष का लक्षण है। अत्यधिक समय तक बीमार रहना, दवाइयाँ काम न करना, मानसिक रूप से परेशान रहना, ये भी पितृदोष का लक्षण है। घर में कलह झगड़ा, एक आदमी के अंदर गुस्सा अत्यधिक मात्रा में मिलना, छोटी छोटी बातों पर गुस्सा करना, बिना वजह डांटना, चिड़चिड़ापन रहना, ये भी पितृदोष का लक्षण है। चलिए आइए दोस्तों, अब महा उपाय के बारे में बात करते हैं कि कैसे हम पितृदोष इन सोलह दिनों में छुटकारा पा सकते हैं। जो प्रथम उपाय हमारा रहेगा दोस्तों, वो रहेगा आंवले को लेके। आंवला एक अद्भुत औषधि है और माँ भगवती के असरों से इसकी उत्पत्ति हुई है। यदि आप प्रतिदिन आंवले को नहाने में प्रयोग करते हैं, नहाने वाले बर्तन में डालकर स्नान करते हैं और खाने में यदि आंवले का प्रयोग करते हैं तो इससे भी आपकी कुंडली में पितृदोष से आपको राहत मिलती है। दूसरा हमारा उपाय रहेगा दोस्तों, सोलह दिनों तक चींटियों को आटा भून कर देसी घी में शक्कर मिलाकर प्रतिदिन चींटियों को आटा डालने से भी पितृदोष शांत होता है। तीसरा हमारा उपाय रहने वाला है दोस्तों, पीपल में प्रतिदिन रविवार को छोड़ के मीठा दूध, दूध के अंदर थोड़ा मिष्ठान मिलाकर और गंगा जल मिलाकर प्रतिदिन संध्या के समय में यदि आप पीपल की जड़ में या फिर सुबह आप सूरज निकलने के वक्त, सुबह के वक्त आप ये पीपल की जड़ में डालते हैं और एक तेल का दीपक जलाते हैं तो इससे भी आपकी कुंडली में भयंकर से भयंकर पितृदोष का निवारण होता है। तीस, चौथा हमारा उपाय रहने वाला दोस्तों, गायत्री मंत्र का आप इसमें ज्यादा से ज्यादा उच्चारण करें और भागवत गीता के ग्यारहवें अध्याय का, भागवत गीता के अठारह अध्याय की एक भागवत गीता आती है लाहौरी भाषा में, आप उसमें ग्यारहवें अध्याय का प्रतिदिन पाठ करते हैं तो उससे भी आपकी कुंडली के भयंकर से भयंकर पितृदोषों का निवारण होता है। और गायत्री मंत्र का यथाशक्ति आप प्रतिदिन एक या दो माला निकालते हैं, उससे भी आपके जो है घर में पितृदोष से आपको राहत मिलती है।
पांचवा रहेगा एक अद्भुत मंत्र है, आप इस मंत्र का प्रयोग करके देखिएगा, आपको इसका अद्भुत फल प्राप्त होगा। तो इस मंत्र की व्याख्या बड़ी लंबी है, मंत्र बिल्कुल चंद शब्दों का है। ओम स्वधा स्वाहा, ओम स्वधा स्वाहा, ओम स्वधा स्वाहा। ऐसा देवी भागवत में लिखा है कि यदि कोई भी मनुष्य कितना ही पापी क्यों ना हो, पूर्व जन्म के कर्मों के अनुसार यदि वह अपने पापों को भोग रहा है तो प्रतिदिन यदि सुबह शाम वो तीन बार ओम स्वधा स्वाहा, ओम स्वधा स्वाहा, ओम स्वधा स्वाहा इन मंत्रों का उच्चारण करता है तो अपने पितरों की सदगति का कारण बनता है। और जो पितरों की, पूर्वजों की सदगति का कारण बनता है, उससे तो उसके अनेकों प्रकार के पाप नष्ट हो जाते हैं और उसको अच्छा जीवन प्राप्त हो जाता है। और यदि आप ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में प्रतिदिन आप इस मंत्र का उच्चारण करते हैं, ओम सदा स्वाहा, ओम सदा स्वाहा, तो कैसी भी प्रकार की पितरों से संबंधित आपकी समस्या है क्यों ना हो, आप उनसे राहत जरूर पाएंगे। ऐसा मेरा अद्भुत विश्वास है। ये उपाय आपका देवी भागवत के अंदर ब्रह्मा के द्वारा जो है इन देवी का स्थानांतरण धरती पर इनको भेजा गया था और हमारे पितृ पूर्वजों पर सहदेविनी की कृपा रहती है। स्वधा देवी आपने पहली बार सुना होगा, लेकिन ये देवी सृष्टि की रचना से ही हमारे जो अधोगति को प्राप्त होते हैं उनकी रखवाली करते हैं, उनकी रक्षा करते हैं। तो जितना जल्दी ये प्रसन्न होते हैं उतनी ही जल्दी हमारे पितृ पूर्वज ब्रह्मलोक को, विष्णुलोक को प्राप्त होते हैं। तो इस मंत्र का अद्भुत मंत्र है, छोटा मंत्र समझकर इग्नोर मत कीजिएगा और इस मंत्र को श्रद्धा और भक्ति के साथ एक बार आप इसका जाप करके देखिएगा। आपकी कुंडली से जो भी पितृ बाधाएं हैं, घर में जो पितृ बाधाएं वो सभी शांत होगी। उपाय और भी हैं, फिर किसी वीडियो के द्वारा इन्हीं सोलह दिनों में कोई और पितरों से संबंधित हम वीडियो आपके समक्ष जरूर लेके आएंगे। तब तक के लिए दोस्तों खुश रहिएगा, सदा बेजुबानों पर अहेतु की कृपा करते रहिएगा, प्यासों को जल पिलाइएगा, भूखों को अन्न दीजिएगा और दर्द से तड़प रहे बेजुबानों की मरहम जरूर लगाइएगा उनको, और खुद भी प्रसन्न रहिएगा और गौ माता की सेवा जरूर करिएगा और कमेंट में जय गौ माता की जरूर लिखिएगा। और ये वीडियो आपको कैसी लगी, ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर दोस्तों इस वीडियो में कोई ऐसा शब्द मैंने बोल दिया हो जो आपको अच्छा नहीं लगा हो तो उसके लिए मैं आप सबसे क्षमा चाहूँगा और आगे भी आप लोगों के समक्ष इस तरह की वीडियो हम आप लोगों तक जरूर पहुँचाते रहेंगे। आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। तब तक के लिए दोस्तों जय गौ माता की।